हेलो दोस्तों तो इस वीडियो में हम लोग विज्ञान की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे। पूरा का पूरा सॉल्व इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। सभी प्रश्नों के आंसर एकदम परफेक्ट तरीके से आपको बताए जाएँगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और पूरा देखिए, ध्यान से सुनिए इसमें जो भी बताया जा रहा है, ठीक है। तो आपकी वर्कशीट है जो कि विज्ञान विषय की है और माह फरवरी की है, कक्षा छठवीं की है। और अभी तक हम लोग सभी सब्जेक्ट की वर्कशीट को सॉल्व कर चुके हैं। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके आप सभी वीडियो देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न क्रमांक एक से, जिसमें आपको अपनी वर्कशीट को लेकर बैठना है और जैसे भी आपको आंसर बताए जाएँगे सभी को नोट करते जाना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसको पढ़ लीजिए क्या दिया गया है। कुछ दिनों से पहेली, पहेली कोई नाम है किसी का, तो कुछ दिनों से पहेली के मसूड़ों में सूजन आ रही थी, फिर मसूड़ों में खून निकलना प्रारंभ हो गया। जब वो डॉक्टर को दिखाने गई तो डॉक्टर ने उसे बताया कि उसके घाव को भरने में अधिक समय लगेगा। इस आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के आंसर देना है आपको। तो पहेली किस रोग से ग्रस्त थी ग्रसित थी? तो देखिए उसके मसूड़ों में सूजन आ गया था, मसूड़ों में खून निकलने लगा, तो कौन सा रोग हो सकता है उसे? तो उसे स्कर्वी रोग से हो सकता है। कौन सा रोग? स्कर्वी रोग। तो देखिए पहेली स्कर्वी रोग से ग्रस्त है, तो ये आप आंसर जल्दी से नोट कर लीजिए। इसके बाद में देखिए पहेली को यह रोग किस विटामिन की कमी से हो रहा है? तो पहेली को यह रोग विटामिन सी की कमी से हो रहा है, ठीक है। इसके बाद है डॉक्टर ने पहेली को अपने भोजन भोजन की बात क्या दिया है, देखिए भोजन में किन खाद्य पदार्थों को अधिकतम लेने की सलाह दी है। तो डॉक्टर ने पहेली को अपने भोजन में हरी साग सब्जियों, खट्टे फल जैसे संतरा, नींबू आदि की सलाह दी है। इसके बाद है देखिए यहाँ पर अभावजन्य रोग किसे कहते हैं, तो इसका आंसर भी देख लीजिए। वे रोग जो लंबी अवधि तक पोषक तत्वों के अभाव से होते हैं उन्हें अभावजन्य रोग कहते हैं। तो ये आपके प्रश्न क्रमांक एक के तीनों के आंसर हो गए। तो देख लीजिए एक दो तीन और एक जी चार, तो चारों क्वेश्चन जो आप प्रश्न क्रमांक एक के अंतर्गत दिए गए थे तो सभी के आंसर आपको बता दिए। तो आप जल्दी से अभी तक नहीं लिखे तो आप जल्दी से लिख लीजिए, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक दो। तो देखिए प्रश्न क्रमांक दो में क्या है, अपने दैनिक जीवन में होने वाली विभिन्न गतियों को पहचान कर लिखना है आपको। तो सिलाई मशीन में सुई की गति, गति का प्रकार लिखना है, साइकिल में पहिए की गति, गति का प्रकार, सितारे में डोरियों की गति, तो ये सब लिखना था। तो ये कौन सी गति होती है तो ये बताना है आपको। तो इनका भी आंसर आप ध्यान से देख लीजिए। देखिए आपको जो फर्स्ट में क्या पूछा गया है, देखिए यहाँ पर आपको लिखते जाना है आपकी तालिका में, ठीक है, जो आपकी वर्कशीट है। तो यहाँ पर सिलाई मशीन में सुई की गति होती है, एक सरल रेखीय गति, साइकिल में पहिए की गति होती है वर्तुल गति, और जो आपका तीसरा है तो इसमें आवर्ती गति लिख देना है, फोर्थ में आपको लिख देना है सरल रेखीय गति। तो जल्दी से इनको भी नोट कर लीजिए, ठीक है।
इसके बाद देखिए जो प्रश्न क्रमांक दो का सेकंड दिया गया है, पौधे के भाग को उसके नाम लिखना है आपको, यानी कि जो नाम दिए गए हैं तो इनको आपको मिलान करना है कि कौन सा कौन है, ठीक है। यानी कि जड़, तो जड़ यहाँ से कोई आप पौधे को ध्यान से देखें तो जड़ कहाँ पर है, तो देख दिख रही है ना ये जड़, तो इसको इससे मिला दीजिए ऐसा, ये होती है जड़, ठीक है। और पत्ती क्या होती है, तो देखिए पत्ती दिख रही है ना आपको, तो ये पत्ती होगी आपकी। और इसके बाद में फूल, तो फूल यहाँ पर दिख रहा है ना, ये फूल दिख रहा है, और कहाँ पर है, देखिए यहाँ पर है, यहाँ पर है, तो इस फूल को आप यहाँ से यहाँ पर मिला सकते हो कि आपका क्या होगा, ये होगा आपका फूल। इस प्रकार मिला देना है। और तना क्या होता है, तो देखिए ये दिख रहा है ना आपको, ये दिख रहा है, देखिए यहाँ से जो उससे पत्ती जुड़ी है, तो ये कहलाता है आपका तना। तो यहाँ पर आप इस प्रकार मिला देखिए, ये कहलाता है आपका तना, इस प्रकार आप मिला दीजिए, ठीक है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक तीन देख लीजिए, जिसमें एक, दो और तीन क्वेश्चन किए गए हैं, ठीक है। तो तीनों क्वेश्चन के मैं एक साथ आपको आंसर बता देता हूं, आप क्वेश्चन को पढ़ते रहना, आपको डायरेक्ट मैं आंसर बताता हूं, तो आप जल्दी से इनको नोट कर लेना। एक, दो और तीन, तीनों के आंसर मैं एक साथ बता देता हूं, तो आप जल्दी से नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग प्रश्न क्रमांक चार को देखने वाले हैं, तो देख लीजिए प्रश्न क्रमांक तीन का फर्स्ट का आंसर ये रहा, तो इसको भी जल्दी से आप लिख लीजिए। इसके बाद में सेकंड क्वेश्चन देखते हैं इसी का, ठीक है। तो देखिए ये सेकंड क्वेश्चन रहा आपका प्रश्न क्रमांक तीन का, तो इसको भी जल्दी से नोट कर लीजिए अपनी वर्कशीट में, या फिर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो या वीडियो को रोक कर भी आप लिख सकते हो। इसके बाद देख लीजिए ये थर्ड का आंसर रहा, तो इसको भी आप जल्दी से नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग प्रश्न क्रमांक चार को देखेंगे। तो देख लीजिए प्रश्न क्रमांक चार में क्या पूछा गया है, आपके चारों ओर पाए जाने वाले भौतिक रासायनिक परिवर्तनों को उदाहरण सहित लिखना है। तो इसका आंसर भी आप जल्दी से देख लीजिए प्रश्न क्रमांक चार का फर्स्ट का, ठीक है। तो लिख लीजिए आप भौतिक परिवर्तन के उदाहरण और रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण, सभी को जल्दी से नोट कर लीजिए अपनी वर्कशीट में, ठीक है। और वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, ठीक है, और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। इसके बाद हम लोग इसका सेकंड क्वेश्चन देखेंगे प्रश्न क्रमांक चार का। तो देखिए प्रश्न में क्या पूछा गया है, पारदर्शी एवं अपारदर्शी के उदाहरण सहित बताना है आपको, पारदर्शी और अपारदर्शी, ठीक है। तो इसका भी आप आंसर देख लीजिए, ये रहा, तो जल्दी से इसको भी नोट कर लीजिए, अपनी वर्कशीट में लिख लीजिए, ठीक है। तो जल्दी से लिखते जाइए। इसके बाद में प्रश्न क्रमांक पाँच, प्रश्न क्रमांक पाँच को ध्यान से देखिए। मछलियाँ जल में रहने के लिए अनुकूलित हैं, जबकि ऊंट मरुस्थल में रहने के लिए अनुकूलित अनुकूलित है। यह देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, जल में रहने के लिए अनुकूलित है और ऊंट है मरुस्थल में रहने के लिए अनुकूलित। बताइए यह कैसे संभव है? तो देखिए इसका आंसर भी आप आसान तरीके से देखिए, आसान भाषा में देखिए और जल्दी से अपनी वर्कशीट में लिख लीजिए। तो ये रहा इसका आंसर, आप जल्दी से नोट कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद हम लोग प्रश्न क्रमांक छः देखेंगे। तो प्रश्न क्रमांक छः के स्टार्ट होने से पहले इसका सेकंड देख लीजिए। प्रश्न क्रमांक पाँच का यहाँ पर कुछ नाम दिए गए हैं, तो यहाँ पर आपको तरल, ठोस, भाप, तीनों को छांट कर जो नाम दिए गए हैं, जो भी दिए गए हैं, यहाँ पर आपको लिखना है। तरल में तरल के वाले लिखना है, ठोस में ठोस लिखना है, भाप में भाप लिखना है, ठीक है। तो इसका आंसर भी देख लीजिए आप, इसका आंसर क्या हो सकता है। तो इसका आंसर यहाँ से लिखना है आपको, तो यहाँ से छांट कर लिखना है कि तरल वाले पदार्थ कौन से हो सकते हैं। तो देखिए सभी लिख दिए मैंने एक साथ, आप तरल में इन सभी को लिख लीजिए, ठोस में इन सभी को, भाप में इन सभी को जल्दी से लिख लीजिए, ठीक है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक छः को देख लेते हैं। तो प्रश्न क्रमांक छः में देखिए क्या पूछा गया है, सैनिक पुल पर मार्च पास्ट क्यों नहीं करते। मार्च पास्ट का मतलब यहाँ पर यह है कि देखिए जब सैनिक एक साथ निकलते हैं ना, तो लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट करते हुए निकलते हैं ना, तो और पैर एक पैर नीचे एक पैर ऊपर करके निकलते हैं। तो यहाँ पर यदि एक साथ निकलेंगे तो पुल, पुल पे हानि पहुँच सकती है, पुल टूट भी सकता है, क्योंकि यहाँ पर एकदम से बल लगने वाला है, ठीक है। तो इसलिए इसको देखिए यहाँ पर मार्च पास्ट क्यों नहीं करते, ठीक है। तो देख लीजिए इसका आंसर क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पर तो ये रहा आपका आंसर। इसको अच्छे बढ़िया तरीके से अपने अपने शब्दों में भी लिख सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैंने इस प्रकार लिख दिया, तो आप ये भी लिख सकते हो। पर के बाद यहाँ पर कदम लिखना था, ठीक है, कदम रखते हैं, तो आप जल्दी से इसको भी लिख लीजिए। इसके बाद में देखिए यहाँ पर आगे देख लीजिए प्रश्न क्रमांक छः का दूसरा है। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, एक पौधा, पौधे को लीजिए, एक कोई भी पौधा लीजिए और उसके एक अपा, एक पारदर्शी पन्नी बांधिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक पौधे को इस प्रकार देखिए जैसा कि चित्र में दिख रहा है, तो इस प्रकार आपको एक प्रैक्टिकल करके देखना है। एक पौधे को लीजिए और यहाँ पर आप एक इस प्रकार एक पन्नी को बांध दीजिए ताकि पौधा ढक जाए। तो फिर आपको बताना है कि आपने क्या परिवर्तन देखा पौधे में, ठीक है। पहले पौधा कैसा था और बाद में कैसा हो गया, तो यहाँ पर लिख देना है। और पन्नी में क्या हुआ, मतलब पन्नी में क्या हुआ, पन्नी में, पन्नी के अंदर क्या हुआ, तो ये लिख देना है। इसके बाद में आप इसका कारण सोचकर लिखिए, आप इसका कारण सोचकर लिखिए, तो इसको आपको सोचकर लिख देना है, ठीक है। तो इस प्रकार इसको सॉल्व करना था। अब इसके बाद में जो प्रोजेक्ट कार्य है इसको आप स्वयं कीजिए, क्योंकि ये आसान होता है, आपको स्वयं करना होता है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और देखिए जो क्वेश्चन किए गए हैं आपको जो यहाँ पर लिखोगे उसी के अनुसार इन सभी को भी आपको कर लेना है, ठीक है। तो अदर सब्जेक्ट की वीडियो देखना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके देख सकते हो, या फिर आप एंड इस एंड स्क्रीन पर देखिए आपको वीडियो दिख रहा है ना, इस पर क्लिक करके भी आप देख सकते हो। Thank you.